CM Dr. Mohaniyadab आज हर्याना के चुनावी दौरे पर है जज़र के मात नहेल और भिवानी में रोड़ शो करेंगे मुखे मंत्री दिल्ली से सुबह 11 बज़े हर्याना के लिए रवाना होंगे दोपहर 12 बज़े मात नहेल में रोड़ शो करेंगे मुखे मंत्री दोपहर 1 बज़े भिवानी में रोड़ शो में शामिल होंगे और दोपहर 3 बज़े वापस दिल्ली पहुचेंगे CM Dr. Mohaniyadab तो देखे हर्याना के चुनावी दौराय पर एक बार फिर से आज ज़े CM Dr. Mohaniyadab पहुचने वाले है जज़र के मातनाहिल और भिवानी में आज रोड़ शो किया जाएगा और BJP प्रित्याश्वी के समर्थन में वोट की अपील की जाएगी सोबा 11 बज़े दिल्ली से हर्याणा के लिए CM रवाना होंगे दोपहर 12 बज़े मातनाहिल में रोड़ शो होगा उसके बाद दोपहर एक बज़े भिवानी में कारी करम होगा और दोपहर तीन बज़े वापस मुख्य मंत्री दिल्ली पहुँचेंगे और इसी खबर पर ज़्याण कारी कलेसी दरू करेंगे समवादाता सूरज हमारे साथ लाइफ जुड़ गए है सूरज देखे लगतार हर्याणा के चुड़ाव में अपनी भूमी का निभा रहे है मुख्य मंत्र और आज फिर चुनावी प्रचार में पहुँचने वाले है आज चुनावी मैदान में उतर रहे हैं और सबसे पहले मुखंत्री मोहने आदाव करीब करीब दो पहर के बारा वजे हर्याना के जजजर विधान सवा सीट पहुचेंगे और यहाँ पर एक बड़ा रोट सो मुखंत्री मोहने आदाव करेंगे जजजर विधान सवा सीट डीटू एक ऐसी सीट है जहाँ पर 2009 से कॉंग्रेस की जो गीता भुकल है वो चुनाव जीती आए है ऐसे में कॉंग्रेस लगातार इस चुनावी मैदान में जीत का परचम लहराती रही है लेकिन बीजेपी को जीत नहीं मिली है लंबे अर्से से ऐसे मुखंत्री मोहने आदाव यहाँ पर चुनावी परचार परसार करने जा रहे हैं विदान सवा सीट एक ऐसी सीट है जो लंबे अर्से से बीजेपी का गढ़ मानी जाती है लेकिन इस सीट के एक बड़ी बात यह है रितू की कॉंग्रेस जो हरियाना की 90 विदान सवा सीटे है केवल 89 सीटों में चुनाव लड़ी है भीवानी जो विधान सवा सीट है रीटू उसमें कॉंग्रेन ने CPIM के लिए छोण रखा है तो कहीं ने कहीं इसमें जो मुकाबला है BJP वर्सच CPIM का है ऐसे में ये देखना होगा कि जो BJP की सीट गर रही है क्या विपक्षिस पे जीत क परचम लहरा पाता है तो ये ऐसे समझे रीटू कि मुक्षंत्री मोहन यादा को जो दोरा है दो विधान सवा सीटों में एक सीट ऐसी है जहां पर लंबे अर्शे से BJP नहीं है और एक सीट ऐसी जो भीवानी है वहाँ पर लंबे अर्शे से BJP तो है लेकिन विपक्ष का को हुआ